Hey everyone, welcome back to my channel. और मेरे चैनल का नाम है Varsha Beauty care. तो जैसा कि आपने टाइटल में आज पढ़ ही लिया होगा कि मैं यहाँ पर बात करने जा रही हूँ अपने पहले प्यार के बारे में। वैसे आप सोचेंगे कि मैं सोशल मीडिया पर इस तरीके की बातें क्यों कर रही हूँ, पर मुझे ऐसा लगा मुझे आपसे शेयर करना चाहिए क्योंकि मुझे अच्छा लगता है अपने दिल की बातें आप लोगों से शेयर करना और शायद इसमें आपकी भी कोई हेल्प हो जाए। वैसे आप सोचेंगे कि तुम्हारे पहले प्यार से हमें क्या लेना देना है, हमारी क्या हेल्प हो सकती है। तो वीडियो का एंड तक देखेंगे तभी जान पाएंगे कि मैं आज इतनी खुश क्यों हूँ कि मैं अपने पहले प्यार से मिली हूँ और बहुत ही अच्छी फीलिंग आई है, बहुत ही अच्छा लगा है अपने पहले प्यार से मिलकर, बातें कर कर। मतलब ऐसा लगा है कि पता नहीं हम जिंदगी में मतलब भागते चले जा रहे हैं, भागते चले जा रहे हैं, वक्त ही नहीं होता है इन सब चीजों का। तो चलिए ज्यादा बातें नहीं करते हैं, मैं आपको बता ही देती हूँ, ज्यादा सस्पेंस क्रिएट नहीं करती हूँ। वैसे मैं आपको एक चीज बताना चाहती हूँ यहाँ पर कि जो पहले प्यार की फीलिंग होती है ना, वो अलग ही होती है। लाइक like, ऐसा लगता है कि आप मतलब बहुत ही एक अच्छी वाली फीलिंग होती है कि बस आप उड़ने लगते हैं, लाइक बहुत अच्छा लगता है। और मैं प्यार में बहुत ज्यादा बिलीव करती हूँ क्योंकि जब से मेरी शादी हुई है ना, मुझे इतना प्यार मिला है, इतना प्यार मिला है कि मैं अपने पहले प्यार को भूल ही गई थी। लेकिन आज मतलब अचानक से मेरे सामने आई वो चीज और मतलब बहुत अच्छी वाली फीलिंग हो रही है आज। मुझे काफी रिलैक्स लग रहा है, जैसा कि आप मेरे चेहरे की खुशी से भी जान सकते हैं कि मैं कितना खुश हूँ आज। तो चलिए ज्यादा सस्पेंस क्रिएट नहीं करते हैं। क्या होता है कि जब भी आप परेशान होते हैं ना, जब भी किसी चीज को लेके दुखी होते हैं, बहुत ज्यादा टेंशन में आ जाते हैं, काफी बार हम डिप्रेशन में चले जाते हैं बहुत ज्यादा, तो ऐसे ही कुछ मोमेंट्स मेरी life में भी आए हैं, बहुत ज्यादा उतार चढ़ाव देखे हैं। आफ्टर मैरिज भी काफी जिंदगी मतलब ऐसी नहीं थी कि बिल्कुल स्मूथली चल रही है, हमेशा उतार चढ़ाव तो जिंदगी में आते ही हैं, हर एक इंसान की जिंदगी में आते हैं, किसी के में ज्यादा आते हैं और किसी के में कम उतार चढ़ाव आते हैं। मैं यहाँ पर सिर्फ अपने दिल की बातें कर रही हूँ, तो प्लीज बैड कमेंट मत कीजिएगा। मुझे अच्छा लगता है आप लोगों से अपने दिल की बातें शेयर करना। तो काफी सारी चीजें आपकी life में ऐसी हो जाती हैं कि जिसमें आपको चूज करना होता है, काफी बार ऐसे डिसीजन लेने पड़ते हैं कि आपको किसी एक चीज को चूज करना है। तो ऐसे मोमेंट में मैं क्या करती थी वो मैं आज आपको बताने जा रही हूँ कि मैं जब भी शादी से पहले जब मैं कभी परेशान होती थी या कुछ भी मतलब ऐसी टेंशन होती थी तो मैं क्या करती थी। मैंने नोटिस किया जब भी मुझे कभी किसी चीज को लेकर गुस्सा आता था या नाराजगी आती थी तो मैं सिर्फ एक पेपर और पेन लेकर लिखने बैठ जाती थी। जी हाँ, मैं लिखने बैठ जाती थी और लिखते लिखते मतलब कब मेरा ये शौक बन गया मुझे खुद भी नहीं पता चला। और बहुत ही अच्छी फीलिंग आने लगी जब आपको कोई गुस्सा आता है या कोई टेंशन होती है या कुछ ऐसे मोमेंट्स आते हैं आपकी life में, तो जब आप उन्हें कागज पर लिखना शुरू करते हैं, एक कोरे कागज पर, तो ऐसा लगता है कि जैसे जिंदगी में आपकी टेंशन जो है कम हो रही है। तो चलिए मैं बता ही देती हूँ, मैं I am sure आप समझ गए होंगे अब तक कि मैं किस चीज में बात कर रही हूँ। कमेंट में जरूर बताइएगा अगर समझ गए हैं तो। तो चलिए मैं आपको मिलवाती हूँ अपने पहले प्यार से।
तो ये है मेरा पहला प्यार, आप देख रहे होंगे। ये है एक खूबसूरत सी डायरी मेरे हाथ में। वैसे ये ब्लैक कलर की डायरी है। उस वक्त मेरे पास मतलब डायरी वगैरह इतनी नहीं थी, तो बस एक ये इकलौती डायरी थी। तो ये डायरी मेरे दिल के बहुत ज्यादा करीब है। यही है मेरा पहला प्यार और बहुत ज्यादा पसंद है मुझे ये डायरी बहुत, क्योंकि इसमें मेरी जिंदगी के कुछ ऐसे सीक्रेट्स भी हैं, कुछ ऐसी बातें हैं जो मैं इसमें लिखती हूँ और मुझे बहुत अच्छा लगता है मैं जब भी इसे लिखती हूँ। आज काफी टाइम बाद मैंने ये डायरी एक्चुअली अलमीरा में रखी हुई थी अंदर कहाँ कोने में, तो अचानक से मेरे सामने आई, तो मैंने सोचा मैं आपसे शेयर करूँ ये सब चीजें, क्योंकि जब भी आप टेंशन में हो और अगर आप डायरी लिखते हो ना तो आपकी टेंशन जो है निन्यानवे परसेंट खत्म हो जाती है, यकीन मानिए। एक परसेंट मैं इसलिए कह रही हूँ क्योंकि हर एक का एक अलग ढंग होता है प्रॉब्लम्स को लेने का, प्रॉब्लम्स को फेस करने का। तो मेरी life में भी काफी ऐसे मोमेंट्स आए हैं, लेकिन जब से मैंने इस डायरी को लिखना स्टार्ट किया है ना, तो मतलब काफी रिलैक्स फील करती हूँ मैं इसके साथ अपने आप को। सिर्फ तन्हाई में मेरी जो एक साथी होती थी, बिफोर मैरिज बात कर रही हूँ, जो कि मैं इसमें हर एक बात लिखती थी। मेरी मॉम मेरे से हर एक बात शेयर कर लेती थी और मैं भी उनसे शेयर करती थी सारी बातें। मेरी मॉम भी मेरी बहुत अच्छी फ्रेंड है, मैं उनसे अपने दिल की हर एक बातें शेयर करती हूँ, बट उनसे भी ज्यादा एक कुछ होता है ना थोड़ा सा कहीं, तो मैं डायरी में लिखती थी। तो मैं इसमें आपको स्टार्टिंग से दिखा देती हूँ थोड़ा सा। वैसे आप सोचेंगे कि तुम क्यों दिखा रही हो भाई, मैं जस्ट एक थोड़ा सा आपको दिखा रही हूँ, पढ़कर तो नहीं बता सकती कि इसमें क्या लिखा है क्योंकि काफी टाइम लग जाएगा, वीडियो बहुत ज्यादा लंबी हो जाएगी। तो ये देखिए, ये एक राज ने दिया था आफ्टर मैरिज क्यूट सा ग्रीटिंग, और ये मुझे मिला था मेरी फेयरवेल पार्टी में जब मैं प्लस टू में थी, यानी कि ट्वेल्थ में थी। और काफी मतलब इसमें चीजें हैं डायरी में, ये देखिए बता देती हूँ, थोड़ी सी जस्ट दिखा देती हूँ आपको। ये देखिए काफी सारी चीजें मैंने इसमें शेयर की हुई हैं, मेरे दिल के बहुत ज्यादा करीब है। यही है मेरा पहला प्यार। वैसे मेरा जो पहला प्यार है वो राज ही है ऑफकोर्स, और राज से ही मैं अपने दिल की हर एक बात शेयर कर लेती हूँ, हर एक बात। और राज ने भी ये डायरी पढ़ी हुई है, क्योंकि वैसे उनके पास इतना वक्त होता नहीं है, बट शादी के स्टार्टिंग में ही उन्होंने एक दो बार इसे पढ़ा था, पर उसके बाद तो ना उनको वक्त मिला ना मुझे वक्त मिला, क्योंकि life इतनी बिजी हो जाती है ना आफ्टर मैरिज की, आपको पता ही नहीं चलता। फिर बच्चे, मतलब पढ़ाई वगैरह, मतलब काफी सारी चीजें हो जाती हैं। तो बस यही था मेरा पहला प्यार। और मैं आपको यहाँ पर एक एडवाइस देना चाहूंगी कि अगर आपके मन में भी कभी ऐसी कोई बात होती है तो आप उसे डायरी में जरूर लिखिए, अपनी एक ऐसे रूटीन बना लीजिए, आपको यकीन मानिए आपको बहुत अच्छा लगेगा। डिप्रेशन से बाहर आने का ये एक बहुत अच्छा एक तरीका है, टेंशन से बाहर आने का। अगर आप इसे लिखना शुरू करेंगे ना तो यकीन मानिएगा इस आपकी life बिल्कुल ईजी हो जाएगी। और आप आपका मैं एक बात बताऊं कि गुस्सा भी कम होने लगेगा। मैं ये नहीं कहती मुझे गुस्सा बहुत ज्यादा आता था, बट हाँ आता है यार, ऑफकोर्स मैं भी इंसान हूँ तो गुस्सा तो आता ही है। तो मतलब मुझे बहुत अच्छा लगता था डायरी लिखकर, अपनी बातें इसमें लिखकर, अपनी बातें शेयर कर कर इस डायरी से। तो आप भी इस चीज को एक बार जरूर ट्राई कीजिएगा। तो बस यही था मेरा पहला प्यार, यही बातें मैंने आपसे शेयर करनी थी। बहुत अच्छा लगा आपसे शेयर करके, और आपको कैसी लगी मेरी ये बातें मुझे कमेंट में जरूर बताइएगा। तो चलिए मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।